नमस्कार, आप सभी कैसे हैं? आशा करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। चलिए इस वीडियो में देखते हैं अर्थशास्त्र की सीमाएं क्या हैं। कुछ सीमाएं भी तो हैं अर्थशास्त्र की, लिमिटेशंस ऑफ इकोनॉमिक्स, क्योंकि ये प्योर हम विज्ञान तो नहीं बोल सकते हैं, ठीक है। जैसे कि साइंस हो, जैसे कि आपका फिजिक्स होता है, ठीक है, ऐसा तो विज्ञान नहीं है। तो चलिए कुछ लिमिटेशंस हैं उसको हम पढ़ते हैं। अर्थशास्त्र की प्रमुख सीमाओं का अग्रक्रम में रखा जा सकता है, मतलब सीमाओं को अग्रक्रम में रखा जा सकता है, या अर्थशास्त्र की कुछ सीमाएं इस प्रकार हैं। सबसे पहला सामाजिक मनुष्यों का अध्ययन, यानी स्टडी ऑफ सोशल मैन। तो इकोनॉमिक्स की ये एक समस्या है कि इसमें केवल स्टडी ऑफ सोशल मैन का ही अध्ययन किया जाता है। मार्शल ने कहा कि अर्थशास्त्र के अंतर्गत समाज में रहने वाले व्यक्ति के साधारण व्यापार संबंधी कार्यों का अध्ययन किया जाता है। जैसे कि आप बाजार जाते हैं, कुछ सामान खरीदते हैं और उसके लिए पैसे अर्जित करते हैं। सामान खरीदने से पहले आपको पैसे चाहिए, उसके लिए पैसे अर्जित करते हैं, किसी को पैसे उधार देते हैं। ये जो सामान्य व्यापार व्यवहार संबंधी जो आपका व्यापार संबंधी जो कार्य है ना, ये सब सम्मिलित किया जाता है, ये मार्शल का कहना है। इससे स्पष्ट होता है कि अर्थशास्त्र की विषय सामग्री के अंतर्गत केवल सामाजिक व्यक्तियों की आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन ही किया जाता है। लेकिन प्रोफेसर रॉबिन्स ने अर्थशास्त्र को थोड़ा सा और ब्रॉड किया, चौड़ा कर दिया, बहुत बड़ा कर दिया इसका टॉपिक, वरना अगर मार्शल के हिसाब से चलते हैं तो ये टॉपिक थोड़ा सा छोटा हो जाता। अब प्रोफेसर रॉबिन्स क्या कहते हैं? प्रोफेसर रॉबिन्स कहते हैं कि सामाजिक तथा समाज से बाहर रहने वाले व्यक्तियों के बीच भेद नहीं किया जा सकता है, इन दोनों का ही अध्ययन किया जाना चाहिए। ऐसे व्यक्तियों के कार्य आर्थिक हों या अनार्थिक हों, वे सबको अर्थशास्त्र के क्षेत्र के अंतर्गत सम्मिलित कर लेते हैं। कौन सम्मिलित करता है? प्रोफेसर रॉबिन्स करते हैं। इससे अर्थशास्त्र का क्षेत्र क्या हो जाता है? व्यापक हो जाता है। तो सिंपल से ये समझिए, स्टडी ऑफ सोशल मैन किया जाता है, मतलब सामाजिक मनुष्यों का अध्ययन किया जाता है इसमें। पहला ये जो इसका इसकी सीमा हो गया। दूसरा है वास्तविक मनुष्यों का अध्ययन, मतलब स्टडी ऑफ रियल मैन। कोई काल्पनिक व्यक्ति का इसमें अध्ययन नहीं कर सकते, जो वास्तविक मनुष्य हैं जैसे कि हम, आप, इनका ही अध्ययन किया जाएगा, ठीक है। केवल मानवीय क्रियाओं का अध्ययन, मतलब स्टडी ऑफ ह्यूमन एक्टिविटीज। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ, स्टडी मानवीय क्रियाओं का मतलब ये हुआ कि हम इसमें पशु पक्षियों या फिर पदार्थ यानी कि जो एटम्स हैं इनका सबका अध्ययन नहीं करते हैं, या पशु पक्षी क्या खाते हैं क्या पीते हैं वो क्या एक्टिविटीज़ करते हैं इसका अध्ययन हम इसमें नहीं करते हैं। केवल ह्यूमन एक्टिविटीज़ मतलब हम लोग क्या क्रियाएं कर रहे हैं उसका ही अध्ययन किया जाता है। ये एक लिमिटेशन है इसकी। उसके बाद है सामान्य मनुष्य का अध्ययन, मतलब स्टडी ऑफ एवरेज मैन। ये बड़ा अच्छा टॉपिक है, इसको समझिएगा ध्यान से कि इसमें सामान्य मनुष्य का अध्ययन किया जाता है, मतलब जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मनुष्य हैं, असामान्य व्यक्ति हैं, जैसे कि पागल हो गया, अपराधी हो गया, कंजूस आदमी हो गया, इनका अध्ययन इसमें नहीं किया जाता। अगर कोई कंजूस आदमी कहता है ना कि हम्म मैं देश के विकास में काम आ रहा हूँ, <laughs> मैं बहुत मतलब हेल्प कर रहा हूँ देश की भी, तो कहते हो भाई साहब तुम इसमें नहीं गिने जाते हो, ठीक है, तुम कंजूसी से काम चला रहे हो, तो इसलिए तुमको नेशनल इनकम या फिर अर्थशास्त्र में गिना नहीं जाता, तुम दूर रहो।
ये फालतू की तुम डींगे मत हाँको, ठीक है। तो कंजूस आदमी को इंक्लूड नहीं किया जा सकता है, ठीक है। उसके बाद है आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन, मतलब स्टडी ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज। जितनी भी आर्थिक क्रियाएं होती हैं उनका ही इसमें अध्ययन किया जाता है। हालांकि रॉबिन्स कहते हैं कि हम सभी उन सभी सीमित साधनों से संबंधित क्रियाओं का अध्ययन करते हैं जो अर्थशास्त्र से संबंधित हैं, चाहे वो धन से संबंधित हो या समय से संबंधित हो, हम इन सब का अध्ययन करते हैं। नॉर्मल सी बात है, सीधी सी बात है कि स्टडी ऑफ इकोनॉमिक्स एक्टिविटीज़ यानी इकोनॉमिक जो एक्टिविटीज़ होती हैं, आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन इसमें किया जाता है। ये इसकी लिमिटेशन है, ठीक है। उसके बाद देखिए आर्थिक नियम कम निश्चित होते हैं। ये भी लोग कहते हैं कि आर्थिक नियम जो होते हैं, economic laws are less exact, कम निश्चित होते हैं। जैसे मांग का नियम है, कोई ज़रूरी थोड़ी ना होता है कि वस्तुओं का मूल्य कम होने से उसकी मांग बढ़ ही जाएगी, लेकिन ध्यान रखिएगा नॉर्मली ये होता ही है जब मांग का नियम काम करता है, ये ध्यान रखिएगा। मतलब जैसे ही किसी भी ऐसी कोई चीज़ है जो कि बहुत ही ज़्यादा लोग सामाजिक समाज में लोग खरीदते हैं, उसकी वस्तु, उस वस्तु की कीमत अगर कम होती है उसकी मांग तुरंत बढ़ जाती है, ठीक है। लेकिन कई सारा, कई सारी जगह पर ऐसा नहीं होता है। लेकिन इसको नकार तो सकते नहीं है, हम अर्थशास्त्रियों को नकार नहीं सकते हैं, अर्थशास्त्रियों की बहुत ज़रूरत है। जिस देश में अर्थशास्त्री नहीं है उस देश की हालत पतली होकर रखी है, आप समझ लीजिए। बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, लेटेस्ट एग्जाम्पल हमारे पास है पाकिस्तान का, लेटेस्ट एग्जाम्पल हमारे पास है श्रीलंका का। अच्छे इकोनॉमिस्ट अगर वहाँ पर बहुत सारे होते तो मेरे हिसाब से, राजनेता भी अच्छे होते तो मेरे हिसाब से इतनी खराब नौबत कभी नहीं आती, ठीक है। अब जैसे कि आप, आप समझिए ना, भारत की ऐसी खराब स्थिति लगभग कभी नहीं रही, मतलब थोड़ी बहुत तो उतार चढ़ाव रहेगा, रहता ही है, क्योंकि वो ट्रेड साइकिल हम पढ़ते हैं उसमें हम समझें, लेकिन इतनी ज़्यादा पतली हालत कभी नहीं रही। क्यों? भारत ने बहुत बड़े-बड़े अर्थशास्त्रियों को, महान अर्थशास्त्रियों को जन्मा है यहाँ पर, वो सारी चीज़ें संभाल लेते हैं, चाहे वो अमर्त्य सेन हो या फिर रघुराम जी राजन हो या फिर आपके उर्जित पटेल भी हों। लेकिन अमर्त्य सेन जैसे लोग थोड़ा सा बहुत एडवांस वर्जन वाले, मतलब आप कह सकते हैं अर्थशास्त्री हैं, जैसे मनमोहन सिंह जी हो गए, या ऐसे हमको और भी दो चार याद आ रहे हैं, जैसे कि आधुनिक भारत में उनका नाम है दादा भाई नौरोजी का नाम याद आ रहा है। और आधुनिक समय में भारत के दो तीन अर्थशास्त्रियों के नाम अगर आप कमेंट कर सकते हैं तो प्लीज़ करिएगा, ठीक है। तो अगली वीडियो में मिलते हैं, बाय बाय।